जैसा कि दोस्तों प्रीवियस टू वीडियो में हम सभी ने Bacteria के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन यानी कि बैक्टीरियल रिकॉम्बिनेशन के टू टाइप्स ट्रांसफॉर्मेशन और कंजुगेशन के बारे में जाना। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बैक्टीरियल रिकॉम्बिनेशन के तीसरे टाइप यानी कि Transduction के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Transduction होता क्या है और Transduction कितने प्रकार के होते हैं। इसके अलावा Transduction के जितने भी टाइप है और उसके जितने भी स्टेप है उसे हम एनिमेशन के थ्रू समझेंगे। तो आज का वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो पूरे वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, कहीं भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। Transduction was first discovered in 1952 by Lederberg and Zinder. तो यदि हम बात करें Transduction की खोज की तो इसे सबसे पहले उन्नीस सौ बावन में लेडरबर्ग और जिंडर ने खोजा था। तो आइए हम बात करते हैं कि Transduction होता क्या है या Transduction की डेफिनेशन क्या होगी। Genetic recombination in which a DNA fragment is transferred from one bacterium to another by a bacteriophage. तो जब एक Bacteria से दूसरे Bacteria में डीएनए के टुकड़े का ट्रांसफ़र होता है और उस डीएनए फ्रेगमेंट के ट्रांसफ़र में बैक्टीरियोफेज वायरस भाग लेता है, तो इस प्रकार के रिप्रोडक्शन को यानी कि इस प्रकार के जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन को हम कहते हैं Transduction. तो याद रखिएगा कि जब Bacteria में Transduction प्रोसीजर होता है तो उसमें मदद करता है बैक्टीरियोफेज वायरस। तो यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जब भी Bacteria में Transduction होगा तो वहाँ पर डायरेक्ट एक Bacteria से दूसरे Bacteria में डीएनए का ट्रांसफ़र नहीं होता। जैसा कि आपने कंजुगेशन में पढ़ा था कि कंजुगेशन में एक Bacteria से दूसरे Bacteria में डीएनए का ट्रांसफ़र डायरेक्ट होता है, लेकिन बात करें हम Transduction की तो Transduction में एक Bacteria से दूसरे Bacteria में डीएनए का ट्रांसफ़र बैक्टीरियोफेज वायरस के कारण होता है। तो Transduction को समझने से पहले आइए समझते हैं कि बैक्टीरियोफेज वायरस होते क्या हैं। A virus that infects certain type of bacteria and replicate within them is called bacteriophage virus. तो ऐसे वायरस जो Bacteria के अंदर पहुंचकर यानी कि Bacteria को संक्रमित करके उन्हें नष्ट करते हैं और उनके अंदर अपनी ढेर सारी कॉपी बनाते हैं यानी कि रिप्लिकेशन करते हैं, ऐसे वायरस को हम बोलते हैं बैक्टीरियोफेज वायरस। और बैक्टीरियोफेज वायरस को हम Bacteria ईटर भी कहते हैं। It was first discovered by Frederick Twort in 1950। तो ये सबसे पहले फ्रेडरिक ट्वार्ट द्वारा 1915 में खोजा गया था। तो यदि हम बात करें बैक्टीरियोफेज के रिप्लिकेशन की तो ये दो तरीके से रिप्लिकेट करते हैं। फर्स्ट है लाइटिक और सेकंड है लाइसोजेनिक साइकिल। तो लाइटिक और लाइसोजेनिक लाइफ साइकिल क्या है, आइए पहले इसको समझते हैं ताकि आसानी से हमें Transduction समझ में आ सके।
तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं बैक्टीरियोफेज वायरस के लाइटिक लाइफ साइकिल यानी कि लाइटिक रिप्लिकेशन की। तो इसमें होता क्या है कि जो बैक्टीरियोफेज वायरस है वो किसी Bacteria यानी किसी बैक्टीरियल होस्ट सेल पर अटैक करेगा, उसके ऊपर अटैच्ड होगा और अपना जितना भी जेनेटिक मटेरियल है यानी कि उसका जेनेटिक मटेरियल जो डीएनए है उसके अंदर इंजेक्ट कर देता है। Bacteria के अंदर वायरल डीएनए पहुंचते ही उसके जितने भी मशीनरी है उस पर कंट्रोल कर लेता है और Bacteria के डीएनए को डिस्ट्रॉय करके उसके अंदर रिप्लिकेशन करना स्टार्ट कर देता है और रिप्लिकेशन के थ्रू डीएनए और जितने भी प्रोटीन है उनका फॉर्मेशन करता है। और जब रिप्लिकेशन हो जाता है तो जो प्रोटीन है और जो डीएनए है उसका असेंबलिंग Bacteria के अंदर स्टार्ट हो जाता है और एक तरह से कंप्लीट बैक्टीरियोफेज Bacteria के अंदर बन जाते हैं। और इसके बाद ये क्या कहता है, Bacteria को नष्ट करके यानी कि Bacteria का लाइसिस करके उसके बाहर से रिलीज़ हो जाता है और इस तरह से Bacteria के अंदर ढेर सारे बैक्टीरियोफेज वायरस बन जाते हैं। अब ये जो बैक्टीरियोफेज वायरस बनते हैं ये फिर से दूसरे अदर Bacteria को क्या कहते हैं, इन्फेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप एक इंपॉर्टेंट चीज़ नोट कर लीजिएगा कि लाइटिक लाइफ साइकिल में जो बैक्टीरियोफेज वायरस है वो Bacteria को नष्ट कर देता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं लाइसोजेनिक लाइफ साइकिल की। तो लाइसोजेनिक लाइफ साइकिल में जो बैक्टीरियोफेज का डीएनए है वो बैक्टीरियल डीएनए के साथ इंटीग्रेट हो जाता है, यानी कि वायरल डीएनए बैक्टीरियल डीएनए के साथ जुड़ जाता है और ऐसे डीएनए को हम बोलते हैं प्रोफाज। तो कहने का सेंस ये है कि जब बैक्टीरियल डीएनए वायरल डीएनए के द्वारा इन्फेक्टेड हो जाता है यानी कि संक्रमित हो जाता है तो इन दोनों का जो मिक्सअप है यानी कि जो मिक्स रूप है उसे हम बोलते हैं प्रोफाज। तो लाइसोजेनिक फेज में क्या होता है, जो वायरल डीएनए है वो रिप्लिकेट नहीं करता, वो लेटेंट फेज में चला जाता है और बैक्टीरियल डीएनए के साथ मिक्सअप रहता है। और जैसे जैसे Bacteria का डीएनए रिप्लिकेट करता है यानी कि जब Bacteria की ढेर सारी कॉपी बनती है तो उसके साथ साथ वायरल डीएनए भी पहुंचता रहता है। इसके पश्चात एक ऐसी कंडीशन आती है कि जो इन्फेक्टेड बैक्टीरियल डीएनए है वो चला जाता है लाइटिक लाइफ साइकिल में, यानी कि इसमें जो जुड़ा हुआ वायरल डीएनए है वो अलग हो जाएगा। अलग होने के बाद वायरल डीएनए फिर से रिप्लिकेट करेगा और रिप्लिकेट करने के बाद उसके अंदर यानी कि Bacteria के अंदर अपनी ढेर सारी कॉपी बनाएगा, डीएनए बनाएगा और प्रोटीन बनाएगा और असेंबल होकर फिर से बैक्टीरियोफेज वायरस का फॉर्मेशन करता है। तो इस तरह से लाइटिक और lysogenic life cycle bacteriophage virus में चलती है। I hope कि आपको बात समझ में आ गई होगी। यहाँ पर आप एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और नोट कर लीजिएगा, all bacteriophage can be transducer but all not bacteria are transducible. कहने का सेंस ये है कि जितने भी बैक्टीरियोफेज वायरस हैं वो Transduction करते हैं, लेकिन जो Transduction का प्रोसीजर है वो सभी Bacteria में नहीं होता। तो आइए कुछ ऐसे एग्जाम्पल देखते हैं जिनमें कि Transduction पाया जाता है। Transduction has been found to occur in variety of prokaryotes including certain species of bacteria like Escherichia, Salmonella, Pseudomonas, Staphylococcus, Xanthobacter. इन सभी बैक्टीरियल स्पीसीज में Transduction पाया जाता है। तो आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं कि Transduction कितने टाइप के होते हैं। तो यदि हम बात करें Transduction के टाइप की, तो Transduction टू टाइप का होता है। फर्स्ट है Generalized Transduction और दूसरा है Specialized Transduction. तो इन दोनों Transduction में क्या डिफरेंस है, आइए ये समझ लेते हैं। तो Generalized Transduction तब होता है जब बैक्टीरियोफेज वायरस में लाइटिक लाइफ साइकिल चलती है, जबकि Specialized Transduction तब होता है जब बैक्टीरियोफेज में लाइसोजेनिक लाइफ साइकिल चलती है। तो जो Generalized Transduction है इसमें रिप्लिकेशन इमीडिएटली होता है, मतलब बहुत तेज़ी से होता है, जबकि Specialized Transduction में जो रिप्लिकेशन होता है वो बहुत देर से होता है। अब देर से क्यों होता है? क्योंकि अभी पीछे आपने देखा था कि लाइसोजेनिक लाइफ साइकिल में जो बैक्टीरियोफेज का डीएनए है वो लैटेंट फेज में चला जाता है, यानी कि रेस्टिंग फेज में चला जाता है और वो Bacteria के साथ जुड़ा रहता है, परंतु वहाँ पर रिप्लिकेशन नहीं करता, इसलिए वहाँ पर बैक्टीरियोफेज के डीएनए के रिप्लिकेशन में समय लगता है। तो इस रीजन से हम कह सकते हैं कि Specialized Transduction में रिप्लिकेशन लेट में होता है। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूँ कि जो Generalized Transduction है इसमें एक Bacteria से दूसरे Bacteria में वायरस डीएनए का ट्रांसफ़र नहीं होता। मतलब कि जब भी Generalized Transduction होगा वहाँ पर कोई भी वायरल डीएनए एक Bacteria से दूसरे Bacteria में नहीं जाएगा। लेकिन Specialized Transduction में होता क्या है कि यहाँ पर वायरल डीएनए और बैक्टीरियल डीएनए दोनों एक Bacteria से दूसरे Bacteria में ट्रांसमिट होते हैं। तो ये प्रोसीजर कैसे चलता है, आइए इसको डिटेल से हम एनिमेशन के थ्रू समझते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं Generalized Transduction की। A DNA fragment is transferred from one bacterium to another by a lytic bacteriophage that is now carrying donor bacterial DNA due to an error in maturation during the lytic life cycle. तो जैसा कि मैंने पीछे बताया था कि जब भी Generalized Transduction होता है वो लाइटिक बैक्टीरियोफेज के थ्रू होता है, जिसे हम वायरुलेंट बैक्टीरियोफेज भी कहते हैं। इसे हम वायरुलेंट बैक्टीरियोफेज इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर ये Bacteria को क्या कहता है, नष्ट कर देता है।
तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन से स्टेप इन्वॉल्व होते हैं Generalized Transduction में। तो फर्स्ट स्टेप में क्या होगा कि जो बैक्टीरियोफेज वायरस है वो Bacteria के ऊपर अटैक करता है और अटैक करने के बाद अपना जो वायरल जीनोम है यानी कि जो वायरल डीएनए है वो Bacteria के अंदर इंजेक्ट कर देता है। तो इसके बाद क्या होता है, बैक्टीरियोफेज का जो जीनोम है वो इंटर करते ही वो Bacteria के मेटाबॉलिक जो मशीनरी है उसको क्लोज कर देता है और उसके अंदर अपने जितने भी कंपोनेंट है यानी कि जितने भी एंजाइम है, जितने भी प्रोटीन है, जितने भी डीएनए है, उनका फॉर्मेशन स्टार्ट कर देता है। कहने का सेंस ये है कि बैक्टीरियोफेज का जो डीएनए है वो Bacteria के ऊपर कंट्रोल कर लेता है। तो वायरल डीएनए का रिप्लिकेशन होने से पहले जो बैक्टीरियल डीएनए है वो डिग्रेड होता है, यानी कि वो टुकड़ों में टूट जाता है। तो सेकेंड स्टेप में आप देख सकते हैं कि जो वायरल जीनोम है उसे रेड कलर से दिखाया गया है और जो बैक्टीरियल डीएनए है उसे ग्रे कलर से दिखाया गया है। तो याद रखिएगा ये कलर, क्योंकि आगे आप इस कलर के थ्रू ही समझ पाएंगे कि कैसे Generalized Transduction होता है। तो जब बैक्टीरियोफेज वायरस का डीएनए Bacteria के डीएनए को छोटे-छोटे फ्रेगमेंट में तोड़ देता है तो उसके बाद क्या करता है कि Bacteria के अंदर अपनी कॉपी बनाना स्टार्ट कर देता है, यानी कि Bacteria के अंदर वो डीएनए और जो प्रोटीन है इन दोनों का फॉर्मेशन स्टार्ट कर देता है। और इन दोनों के फॉर्मेशन के बाद असेंबलिंग स्टार्ट होता है, यानी कि जो वायरस के डीएनए है और प्रोटीन है वो आपस में क्या होते हैं, मिक्स होने लगते हैं और नए बैक्टीरियोफेज का फॉर्मेशन करते हैं। यहाँ पर बाई मिस्टेक यानी कि कभी-कभी क्या होता है कि जब पैकेजिंग होता है तो उस पैकेजिंग के दौरान कभी-कभी जो Bacteria का डीएनए है वो वायरस डीएनए की जगह पहुंच जाता है, यानी कि बैक्टीरियोफेज में वायरस का डीएनए न पहुंचकर Bacteria के जो छोटे-छोटे फ्रेगमेंट रहे हैं वो पहुंच जाते हैं। तो यहाँ पर यह चीज़ जो होता है बाई मिस्टेक होता है। तो ये पॉइंट आपको समझना है क्योंकि यही पॉइंट ही मेन है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे इसमें Bacteria का डीएनए पहुंच गया बाई मिस्टेक। आप फिगर में देख सकते हैं कि आपको ग्रे कलर से बैक्टीरियोफेज के अंदर बैक्टीरियल डीएनए दिखाई दे रहा होगा। बाकी जो अदर बैक्टीरियोफेज हैं उसके अंदर आपको रेड कलर से वायरल डीएनए दिखाई दे रहा होगा। अब इसके बाद होता क्या है कि जो Bacteria होता है वो ब्रेक कर जाता है, यानी कि जो बैक्टीरियोफेज वायरस है वो Bacteria का लाइसिस करते हैं, उसे नष्ट करते हैं। क्योंकि हम सभी ने पढ़ा है कि बैक्टीरियोफेज वायरस जो लाइटिक लाइफ साइकिल देते हैं वो Bacteria को क्या करते हैं, नष्ट कर देते हैं। तो इस प्रकार से Bacteria के अंदर से ढेर सारे बैक्टीरियोफेज वायरस निकलते हैं। लेकिन ये जो बैक्टीरियोफेज वायरस निकलते हैं वो जनरली दो तरह के होते हैं। एक ऐसे बैक्टीरियोफेज होते हैं जिनमें कि केवल वायरल डीएनए होते हैं और दूसरे ऐसे बैक्टीरियोफेज होते हैं जिनमें कि केवल बैक्टीरियल डीएनए होते हैं। अब जब ये बैक्टीरियोफेज वायरस रिलीज होते हैं और जब ये दूसरे Bacteria को क्या करते हैं, संक्रमित करते हैं, तो जो बैक्टीरियोफेज वायरस जिनमें कि बैक्टीरियल डीएनए था, अब जब ये दूसरे Bacteria को इन्फेक्ट करता है यानी कि संक्रमित करता है, तो एक Bacteria यानी कि जो पहला वाला Bacteria था उसका डीएनए अब दूसरे Bacteria के डीएनए में चला जाता है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि कैसे एक Bacteria का डीएनए बैक्टीरियोफेज वायरस द्वारा दूसरे Bacteria में पहुंचा। तो जब लाइटिक बैक्टीरियोफेज यानी कि वायरुलेंट बैक्टीरियोफेज द्वारा Transduction होता है तो उसे हम बोलते हैं Generalized Transduction. और यहाँ पर आपने एक इंपॉर्टेंट चीज़ देखी होगी कि यहाँ पर केवल Bacteria का डीएनए ही ट्रांसफ़र हुआ, वायरस का डीएनए एक Bacteria से दूसरे Bacteria में ट्रांसफ़र नहीं हुआ। तो जब केवल Bacteria का डीएनए ही ट्रांसफ़र होता है और बैक्टीरियोफेज वायरस का केवल लाइटिक लाइफ साइकिल चलता है तो उसे हम बोलते हैं Generalized Transduction. तो आइए Generalized Transduction को हम एनिमेशन के थ्रू समझते हैं। तो सबसे पहले बैक्टीरियोफेज वायरस Bacteria पर अटैक करेगा और अपना जेनेटिक मटेरियल यानी कि वायरल डीएनए को इसके अंदर इंजेक्ट कर देता है। और जब वायरल डीएनए Bacteria के अंदर इंजेक्ट होता है तो वो फेज एंजाइम के थ्रू Bacteria के डीएनए को कट कर देता है, यानी कि जो बैक्टीरियल डीएनए होता है वो अलग-अलग फ्रेगमेंट में टूट जाता है। इसके बाद वायरल डीएनए रिप्लिकेशन करता है। रिप्लिकेशन के बाद पैकेजिंग होती है, यानी कि नए बैक्टीरियोफेज का फॉर्मेशन होता है। और इसमें दो तरह के बैक्टीरियोफेज बनते हैं, एक ऐसा बैक्टीरियोफेज होता है जिसमें बैक्टीरियल डीएनए होता है और दूसरा ऐसा बैक्टीरियोफेज होता है जिसमें वायरल डीएनए होता है। तो जिस बैक्टीरियोफेज के पास बैक्टीरियल डीएनए होता है वो दूसरे Bacteria पे जब अटैक करता है तो पहले वाले Bacteria का डीएनए दूसरे वाले Bacteria के डीएनए में चला जाता है। तो इस प्रकार से Generalized Transduction होता है। I hope आपको एनिमेशन के थ्रू अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं Specialized Transduction की। A DNA fragment is transferred from one bacterium to another by a temperate bacteriophage that is now carrying donor bacterial DNA due to the error in spontaneous induction during the lysogenic life cycle. तो Transduction में एक Bacteria से दूसरे Bacteria में जो डीएनए पहुंचता है वो टेम्परेट बैक्टीरियोफेज यानी कि लाइसोजेनिक Bacteria के द्वारा पहुंचता है। तो इस प्रकार से जो Specialized Transduction है वहाँ पर लाइसोजेनिक लाइफ साइकिल यानी कि बैक्टीरियोफेज का जो लाइसोजेनिक लाइफ साइकिल है वो चलता है। Lambda bacteriophage is a good example of specialized transduction. तो जो लैम्डा बैक्टीरियोफेज होते हैं वो जनरली Specialized Transduction देते हैं।
तो आइए देखते हैं कि Specialized Transduction में कौन-कौन से स्टेप इन्वॉल्व होते हैं। तो फर्स्ट स्टेप में क्या होगा, जो बैक्टीरियोफेज वायरस है वो Bacteria पर अटैक करता है और उसे अटैच हो जाता है। इसके बाद अपना जो डीएनए है यानी कि जो वायरल डीएनए है वो Bacteria के अंदर इंजेक्ट करता है। Specialized Transduction में होता क्या है कि जो वायरल डीएनए है वो बैक्टीरियल डीएनए के साथ इंटीग्रेट हो जाता है और प्रोफाज का फॉर्मेशन करता है। इसे Specialized Transduction इसलिए कहा जाता है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि जब भी वायरल डीएनए बैक्टीरियल डीएनए के साथ इंटीग्रेट होता है तो एक स्पेसिफिक साइट पर इंटीग्रेट होता है, यानी कि वो जब भी जुड़ता है कुछ ऐसे स्थान पर जुड़ता है जो कि विशेष हो। तो यहाँ पर हम लोगों ने लैम्डा वायरल डीएनए लिया हुआ है। तो लैम्डा बैक्टीरियोफेज का जो वायरल डीएनए है वो हमेशा गैल जीन और बायोजीन के बीच में जुड़ता है। अब गैल जीन और बायोजीन क्या है, तो गैल जीन और बायोजीन Bacteria का क्रोमोसोम है यानी कि बैक्टीरियल डीएनए है, और इन बैक्टीरियल डीएनए के स्पेसिफिक साइट पर वायरल डीएनए जुड़ा हुआ है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि Specialized Transduction में होता क्या है, जो वायरल डीएनए होता है वो हमेशा बैक्टीरियल डीएनए के स्पेसिफिक साइट पर जुड़ता है। अब यहाँ पर आपके दिमाग में चल रहा होगा कि ये गैल जीन और बायोजीन क्या है। तो जो गैल जीन है वह गैलेक्टोज के फर्मेंटेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल जीन है, और जो बायोजीन है ये बायोटीन सिंथेसिस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो इन दो स्पेसिफिक साइट के बीच में वायरल डीएनए जुड़ जाता है। जबकि आपने जनरलाइज्ड में देखा था कि जो वायरल डीएनए है वो बैक्टीरियल डीएनए से नहीं जुड़ता, वह सीधे क्या करता है, बैक्टीरियल डीएनए को छोटे-छोटे फ्रेगमेंट में तोड़ देता है। अब अगले स्टेप में क्या होगा, अगले स्टेप में यह होगा कि जो वायरल डीएनए है वो बैक्टीरियल डीएनए से अलग होगा और रिप्लिकेशन स्टार्ट कर देगा, परंतु उस वायरल डीएनए में बैक्टीरियल डीएनए के कुछ सेगमेंट जो होंगे वो जुड़े रहेंगे, और जब वो रिप्लिकेशन करता है तो उस वायरल डीएनए से Bacteria के कुछ डीएनए जुड़े रह जाते हैं। यहाँ पर आप समझ रहे होंगे कि जब वायरल डीएनए Bacteria के डीएनए से जुड़ा, ठीक है, तो वहाँ पर प्रोफाज का फॉर्मेशन किया। अब उसके बाद वो क्या होता है, बैक्टीरियल डीएनए से अलग होता है, और जब अलग होता है तो कुछ पार्ट बैक्टीरियल डीएनए के रखता है। तो जैसा कि इमेज में आप देख सकते हैं कि रेड कलर से वायरल डीएनए दिखाया गया है और स्काई ब्लू कलर से आपको बैक्टीरियल डीएनए दिखाया गया है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि वायरल डीएनए के साथ-साथ बैक्टीरियल डीएनए भी जुड़ा हुआ है। अगले स्टेप में बैक्टीरियोफेज जो डीएनए है फिर से रिप्लिकेट करेगा और पैकेजिंग स्टार्ट होगा। अब जब ये रिप्लिकेशन होता है यानी कि बैक्टीरियोफेज में रिप्लिकेशन होता है तो इस समय वायरल डीएनए के साथ-साथ बैक्टीरियल डीएनए भी जुड़े रहते हैं। यहाँ पर ये चीज़ आप ध्यान दीजिएगा कि आपको हमेशा वायरल डीएनए के साथ-साथ बैक्टीरियल डीएनए जुड़े हुए भी मिलेंगे। फाइनली जब ये असेंबल होकर नए बैक्टीरियोफेज का फॉर्मेशन करेंगे तो इन बैक्टीरियोफेज वायरस में वायरल डीएनए के साथ बैक्टीरियल डीएनए भी पाया जाएगा। जबकि जब आपने Generalized Transduction पढ़ा था तो वहाँ पर आपने देखा था कि बाय मिस्टेक किसी किसी बैक्टीरियोफेज में केवल बैक्टीरियल डीएनए गया था, ठीक है, उसमें दोनों डीएनए नहीं थे। अब ये बैक्टीरियोफेज वायरस जब दूसरे Bacteria पर इन्फेक्शन करते हैं, यानी कि दूसरे Bacteria को संक्रमित करते हैं, तो उस Bacteria में दो तरह के डीएनए जाते हैं। एक तो वायरल डीएनए होता है और दूसरा पहले Bacteria का डीएनए होता है। यानी कि Specialized Transduction में हमेशा दो तरह के डीएनए जाते हैं दूसरे Bacteria में, एक वायरल डीएनए और दूसरा फर्स्ट Bacteria का डीएनए। जबकि Generalized Transduction में आपने देखा था वहाँ पर केवल बैक्टीरियल डीएनए ही जाता है। तो आइए Specialized Transduction को हम एनिमेशन के थ्रू समझते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह एक बैक्टीरियोफेज वायरस है। यहाँ पर एग्जाम्पल के रूप में हम लोगों ने लैम्डा फेज वायरस लिया हुआ है। अब ये लैम्डा फेज वायरस अपना जेनेटिक मटेरियल यानी कि वायरल डीएनए इंजेक्ट करता है और ये वायरल डीएनए बैक्टीरियल डीएनए के साथ स्पेसिफिक साइट पर जुड़ जाता है। जैसा कि मैंने बताया था कि जो लैम्डा डीएनए होता है वह Bacteria के गाल जीन और बायोजीन के बीच में जुड़ता है। इसके बाद वायरल डीएनए बैक्टीरियल डीएनए से अलग होता है, लेकिन जब ये अलग होता है तो इसके साथ-साथ बैक्टीरियल डीएनए भी आ जाते हैं। अब ये रिप्लिकेशन स्टार्ट करता है और रिप्लिकेशन स्टार्ट करने पर प्रोटीन और डीएनए बनते हैं जो कि पैकेजिंग करके नए बैक्टीरियोफेज का निर्माण करते हैं। अब ये जो बैक्टीरियोफेज है अगर दूसरे Bacteria पर अटैक करता है तो उसमें दो तरह के डीएनए जाते हैं, एक बैक्टीरियल डीएनए जाता है और दूसरा वायरल डीएनए जाता है। तो ये था Specialized Transduction. I hope आपको एनिमेशन के थ्रू अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और इसे अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका बेनिफिट पा सकें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।